दोस्तों नमस्कार, IAS PCS exams YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं ap sir एक बार फिर से daily news current affairs analysis में आप सभी का स्वागत करता हूं। और ये क्लास आपकी यूपीएससी, यूपीपीएससी व अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम जहां पर प्रॉपर न्यूज एनालिसिस पूछा जाता है उसके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होती है। और यकीन मानिए, आप अगर लगातार ये क्लास को फॉलो करते हैं तो इसके बाहर ना तो currentaffairs पूछा गया है और ना ही पूछा जाएगा, एग्जाम कोई भी हो। तो इसी के साथ हम पहला क्वेश्चन शुरू करें, लेकिन उसके पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आ, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और साथ में कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव भी दे के जाइएगा। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो ये पहला क्वेश्चन है, जरूर ध्यान दीजिए क्या पूछ रहा, कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो इसमें वन्य जीव संरक्षण बांड, विश्व बैंक, सिक्योरिटी बांड, आईएमएफ, अगला मसाला बांड आईएमएफ, अगला इलेक्टोरल बांड एसबीआई। तो इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा? ये बी वाला क्या है, गलत है, क्योंकि सिक्योरिटी बांड को आईएमएफ के द्वारा जारी नहीं किया गया, बल्कि यह जो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय है भारत में, उसके द्वारा ये शुरू किया गया, जिसके मंत्री इस समय नितिन गडकरी जी हैं। तो इनके द्वारा ये बांड जारी किया गया, सिक्योरिटी बांड। तो सिक्योरिटी बांड के माध्यम से फंडिंग इत्यादि को आकर्षित करने का इसमें प्रयास किया जाएगा। बात करें वन्य जीव संरक्षण बांड की, इसी को वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बांड के नाम से जाना जाता है। यह विश्व बैंक के द्वारा जारी किया गया और किसके लिए, ध्यान दीजिएगा, ब्लैक, देखो कई प्रकार के राइनो होते हैं, इनमें से एक होता ब्लैक राइनो। और ब्लैक राइनो ये कहाँ पर पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं दक्षिण अफ्रीका में। ध्यान से समझिएगा, तो ब्लैक राइनो के संरक्षण के लिए जो दक्षिण अफ्रीका में पाए जाते हैं, इसे पाँच वर्ष के लिए 150 मिलियन जो यूएस डॉलर की फंडिंग है वह विश्व बैंक के द्वारा प्रदान की जानी है और इसी के लिए फिर वन्य जीव संरक्षण बांड जारी किया गया है। तो पहला भी आपकी क्लियर हो चुका होगा। सिक्योरिटी बांड भी आपको बताई दी आईएमएफ के द्वारा जारी नहीं किया गया, मसाला बांड आईएमएफ के द्वारा जारी किया गया और जो भारतीय रुपया है इसको भी एज ए मसाला बांड के रूप में स्वीकार किया गया। तो इससे क्वेश्चन यूपीएससी ऑलरेडी पूछ चुका है। इलेक्टोरल बांड आपको पता है कि भारत में जो फंडिंग, चुनावी फंडिंग इलेक्टोरल यानी बांड के माध्यम से सुनिश्चित करने का प्रयास किया गया और इसके माध्यम से कई यानी सीरीज में जो बांड है वो जारी किए जाते हैं, लेकिन इसको एसबीआई व इसके आ, जो ब्रांचेज हैं उसको ही अथराइज किया गया कि वहीं से आप इलेक्टोरल बांड खरीद सकते हैं। तो यहाँ एसबीआई है सही। अब इसी के साथ अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दो पे आते हैं। दो नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा, स्मार्ट इंडिया हैकाथन के संदर्भ में विचार कीजिए। और ये ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। स्मार्ट इंडिया हैकाथन दो स्टेटमेंट दिए गए, इसे 2020 में शुरू किया गया क्या और यह नीति आयोग की पहल है क्या? तो इसमें केवल एक सही है, दो सही है, ना तो एक सही ना तो दो सही है। तो इसमें सही कूट क्या बताना है, तो एक और दो दोनों सही है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ये सही जवाब हो जाएगा एक और दो दोनों सही है।
यानी एक और दो, क्या दोनों सही है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब ये हो जाएगा सी वाला, ना तो एक सही है और ना ही दो सही। क्यों नहीं सही है? क्योंकि स्मार्ट इंडिया हैकाथन ये 2017 में शुरू की गई थी। पहला स्टेटमेंट इसलिए गलत है क्योंकि इसे 2017 में, और ये नीति आयोग की पहल नहीं है। आपको smart India hackathon, smart India लगा तो आपको लगेगा कि यही नीति आयोग, जी नहीं, ये किसकी पहल है? ये शिक्षा मंत्रालय की पहल है। किसकी है ये भी आप अपनी कॉपी में नोट करते चलिएगा, ये शिक्षा मंत्रालय। और शिक्षा मंत्रालय में इसमें आ, जो टेक्निकल सहयोग है वो ए आई सी टी ई के द्वारा किया जाएगा। तो दोनों बातें ध्यान रखिएगा। स्मार्ट इंडिया हैकाथन शुरुआत कब हुई? 2017 में हुई। किस मंत्रालय की पहल है? तो ये किस मंत्रालय की पहल है? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यानी शिक्षा मंत्रालय की पहल है। और इसमें सहयोग किसके द्वारा किया जा रहा? तो हमने कहा ए आई सी टी ई के द्वारा इसमें सहयोग किया जा रहा है। इसके अलावा यानी परसिस्टेंट सिस्टम भी इसमें सहयोग करेगा और आई फोर सी, आगे भी लिख लीजिएगा कौन कौन इसमें सहयोग कर रहा, ए आई सी टी ई ए रहेगा, साथ में persistent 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 system, persist persistent system के द्वारा इसमें सहयोग किया जाएगा। इसके अलावा आई फोर सी, आप कहेंगे सर ये आई फोर सी क्या है? तो ये है इंटर इंस्टीट्यूशनल, इंटर इंस्टी, यहाँ आई के चार यानी शब्दों से मिलके बना, कौन कौन? इंटर इंस्टीट्यूशनल इंक्लूसिव इनोवेशन। तो आई से चार कौन कौन हो गए? इंटर हो गया, in inter institutional inclusive innovation और सी से सेंटर, तो inter institutional inclusive innovation centre यानी I four C, A I C T, persistent system, इन सब के द्वारा सहयोग दिया जा रहा है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? यानी ये ना तो एक ना तो दो, यानी दोनों क्या है? गलत हैं। आगे, हाल ही में भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय कहां पर स्थापित किए जाने का निर्णय लिया गया? क्योंकि ये भारत का पहला है और विश्व का तीसरा है। ध्यान से समझिएगा, भारत का पहला और विश्व का तीसरा ये वानिकी यानी फॉरेस्ट्री से संबंधित ये विश्वविद्यालय होगा। जैसे आप बीएससी करते हो साइंस बैकग्राउंड से, वैसे आप फॉरेस्ट्री के अंतर्गत भी आप यानी आ, जो यूजी डिग्री है उससे प्राप्त कर सकोगे, यूजी पीजी ये सब पीएचडी ये सब कर सकोगे। तो इसके लिए भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय तेलंगाना में स्थापित किए जाने का निर्णय लिया गया और विश्व में ये तीसरा है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। यहाँ बात आई है कर्नाटक की, तो कर्नाटक में ध्यान दीजिएगा, कर्नाटक की एक काशी, काशी यात्रा, ये भी ध्यान रखिएगा, कर्नाटक सरकार की काशी यात्रा इंपॉर्टेंट है, आगे भी पूछा जा सकता। और यही कर्नाटक में एक स्थान है देवनहल्ली, कौन सा है? देवनहल्ली। देवनहल्ली में अभी हाल ही में कौन सा, तो भारत का छठा केंद्रीय जासूसी प्रशिक्षण, केंद्रीय जासूसी प्रशिक्षण संस्थान की भी नींव डाली गई है। किसके द्वारा, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा किसके द्वारा यह नींव डाली गई। रक्षा मंत्री कौन है इस समय? राजनाथ सिंह जी के द्वारा यहाँ पर नींव डाली गई है।
इसके अलावा छत्तीसगढ़ आया है तो छत्तीसगढ़ की कई योजनाएं आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे महतारी योजना, कौशल्या मातृत्व योजना। तो छत्तीसगढ़ की महतारी योजना, कौशल्या मातृत्व योजना, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर चार है, चर्चा में रहने वाला शब्द ई एफ एफ यानी एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी का संबंध किससे है? चार ऑप्शन है, विश्व bank, W T O, I M F. इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। अब ये एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी का मतलब क्या हुआ? मान लो कोई देश है, उसके यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट, भुगतान संतुलन की समस्या आकस्मिक रूप से डामाडोल वाली स्थिति में पहुंच गई है और वो दिवालियापन की स्थिति में पहुंचने वाला है, तो ऐसी स्थिति से निजात दिलाने के लिए जो फंडिंग की व्यवस्था की जाती है वह आईएमएफ के द्वारा की जाती और उसी फंडिंग को क्या कहा जाता है? एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी कहा जाता। किस नाम से जाना जाता? एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के नाम से जाना जाता। और एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी में भारत पूछा जाए क्या शामिल हुआ? जी हाँ, भारत उन्नीस सौ इक्यासी बयासी से ही इस फंडिंग के अंतर्गत यानी शामिल हो गया है। तो इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, विश्व का सबसे लंबा रिवर क्रूज गंगा विलास को 13 जनवरी, ये डेट भी याद रखिएगा, 13 जनवरी 2023 को माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किन के मध्य चलने के लिए इसे लॉन्च किया जाएगा, यानी ये किसके बीच चलेगा? तो इसका नाम क्या है? एम वी विलास गंगा। कौन सा गंगा विलास? कौन सा? एम वी गंगा विलास, ये इसका नाम है। और ये किन के बीच चलेगा? तो ये वाराणसी से डिब्रूगढ़, डिब्रूगढ़ कहाँ? असम है, तो ये वाराणसी से डिब्रूगढ़ के बीच चलाया जाएगा। और चूंकि ये विश्व का सबसे लंबा है और इसमें कई देशों के जो पर्यटन हैं, इस प्रकार के पांच इस प्रकार के यानी जो क्रूज हैं, रिवर क्रूज, उनको चलाया जाएगा। इससे भारत में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा और भारत की जो सॉफ्ट पावर है वो वैश्विक पटल पर उसका भी उभार होगा। कैसे होगा? क्योंकि यहाँ पर काजीरंगा से लेकर के और ये बांग्लादेश से होकर भी गुजरेगा, इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। तो काजीरंगा, माजुली जो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, माजुली से होकर ये गुजरेगा और इसके बाद आपका पश्चिम बंगाल के आ, कई बंदरगाहों से होकर के ये गुजरेगा। तो ये वाराणसी से शुरू हुआ और डिब्रूगढ़ असम तक ये जाने वाला है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पहला वाला हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है यानी आपके सामने छठा कि तेरह नंबर का जो तेरहवां trade policy forum ministerial meeting है ये कहाँ पर हो रही है? चार ऑप्शन है आपका, न्यूयॉर्क, वाशिंगटन डीसी, नई दिल्ली, कैलिफोर्निया। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? वाशिंगटन डीसी। और हमारे जो इस समय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं पीयूष गोयल जी, इस बैठक में यानी इसमें कौन आ, इसमें पार्टिसिपेट किए हैं? तो पीयूष गोयल जी इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए पहुंच गए हैं। कहाँ? वाशिंगटन डीसी।
और यह 11 जनवरी, कब ये ये बैठक होगी? तो ये 11 JANUARY 2023 को, 11 JANUARY 2023 को ये क्या होगी? वाशिंगटन डीसी में भारत व अमेरिका के बीच। देश पूछे तो ये वाशिंगटन डीसी मतलब अमेरिका, भारत व अमेरिका के बीच, यानी इन्वेस्टमेंट और ट्रेड, निवेश और व्यापार को बढ़ावा देने के लिए इसका यानी बैठक का आयोजन किया जा रहा है और आपके एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत बांग्लादेश, भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अब ये चर्चा में क्यों चर्चा में आपको समझ में आ चुका होगा। चार स्टेटमेंट आपके सामने दिए गए। इसका उद्घाटन दोनों देशों के राष्ट्राध्यक्ष यानी भारत के जो राष्ट्राध्यक्ष कौन है, तो भारत का जो, आ, प्रधानमंत्री हैं मोदी जी, और, आ, बांग्लादेश के कौन, तो ये शेख हसीना, इनके द्वारा 18 सितंबर 2018 को किया गया था। क्या अगला, इसकी कुल लागत 130 किलोमीटर या इसकी कुल लंबाई 130 किलोमीटर और इसकी लागत जो आने वाली है वह 2377 यानी तेईस सौ सतहत्तर दशमलव जीरो आठ करोड़ आने वाली है। अगला, इस पाइपलाइन के माध्यम से पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी से लेकर के यानी सिलीगुड़ी से सीधे बांग्लादेश को क्या ईंधन जो फ्यूल ऑयल है इसको निर्यात किया जाएगा भारत के द्वारा। दूसरा, नुमालीगढ़ जो असम में है, नुमालीगढ़ से सिलीगुड़ी तक यानी तेल पहुंचाया जाएगा और सिलीगुड़ी से सीधे कहाँ, तो ये बांग्लादेश का जो, आ, पार्वती डिपो है यहाँ पर तेल पहुंचा दिया जाएगा, फ्यूल ऑयल पहुंचा दिया जाएगा। क्या इसमें ऐसा किया जाएगा? बिल्कुल बात सही है। तो सिलीगुड़ी और नुमालीगढ़ असम दोनों से जो फ्यूल ऑयल है इसका निर्यात कहाँ किया जाएगा, तो बांग्लादेश के पार्वतीपुर, आ, जो डिपो है वहाँ तक पहुँचाया जाएगा। तो यहाँ पर तीनों स्टेटमेंट क्या, 1 2 3 4, यानी चारों स्टेटमेंट क्या है सही है। इसका उद्घाटन दो अट्ठारह सितंबर 2018 में ही हुआ था, इस बात का भी ध्यान रखिए। तो यहाँ पर चारों स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन पूछ रहा, अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि, आ, 83 all India presiding officer conference का उद्घाटन उपराष्ट्रपति एवं राज्यसभा के जो सभापति है, आपको पता है कि राज्यसभा का सभापति पदेन सभापति कौन होता है, तो उपराष्ट्रपति होता, और इस समय उपराष्ट्रपति कौन है, तो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ साहब हैं। तो इनके द्वारा उद्घाटन किया गया। अब आंसर है कहाँ किया गया, 83 नंबर का है, तो ये बहुत पहले से इसका आयोजन हो रहा है, यानी, आ, अंग्रेजों के काल से ही इसका आयोजन हो रहा है। तो ये पहला, जहां पर पहला ये प्रिसाइडिंग ऑफिसर कॉन्फ्रेंस हुआ था वहीं पर अब फिर से हो रहा, यानी वो स्थान है शिमला। तो इसका सही जवाब क्या, शिमला हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। कौन सा, शिमला।
शिमला हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। और हिमाचल प्रदेश में पहली बार 1921 में 1921 में आयोजन हुआ था और अब इस बार का 2023 वाला भी शिमला हिमाचल प्रदेश में आयोजन हो रहा है। तो पहला कहाँ, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा, सॉरी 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 माफ कीजिएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर। इसका सही आंसर 2023 वाला यहाँ पूछ रहा, तो 2023 वाला इसका आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर हो जाएगा। इसको करेक्ट कर लीजिएगा। और शिमला में पहली बार हुआ था, शिमला में क्या 1921 में पहली बार हुआ था और अभी कहाँ, अभी 2023 वाला इसका कहाँ, जयपुर में हुआ। तो ये ध्यान रखिएगा, जयपुर ये चौथी बार है किस प्रकार के सम्मेलन का क्या कर रहा है, यानी आयोजन कर रहा। अगला क्वेश्चन है, 11 JANUARY 2023 को ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन होगा। तो 11 JANUARY 2023 को इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल किसकी बात यहाँ पर हो रही, ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट का आयोजन कहाँ पर होगा? तो ये आंसर आपको बताना, तो इसका आंसर इंदौर हो जाएगा। आपको पता है इंदौर में इस समय प्रवासी भारत का सत्रहवां, किस नंबर का, भारत का सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस यहीं पर मनाया जा रहा है। तो वहीं पर ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन भी होगा, कहाँ, इंदौर में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार डिजिटल प्रवासी भारतीय दिवस प्रदर्शनी का उद्घाटन इंदौर मध्य प्रदेश में किया गया, इसकी थीम क्या है? तो अगला क्वेश्चन देखो, एक तो हो गया प्रवासी भारतीय दिवस और उसको डिजिटल फॉर्म में पहली बार हुआ, इसलिए हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो ये डिजिटल प्रवासी, ध्यान दीजिएगा, प्रवासी भारतीय दिवस पूछे तो उसकी थीम अलग है, लेकिन डिजिटल प्रवासी भारतीय दिवस प्रदर्शनी की थीम पूछे तो ये पहला क्वेश्चन यही कि पहली बार डिजिटल प्रवासी भारतीय दिवस प्रदर्शनी का उद्घाटन इंदौर में किया गया और इसकी थीम क्या रखी गई है, ये आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसकी थीम क्या है? तो ये, ये चार ऑप्शन है। पहला science and technology for sustainable development with women empowerment, अगला आज़ादी का अमृत महोत्सव contribution of diaspora in Indian freedom struggle, अगला diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal, अगला one earth one family one future. तो ये आपकी जितनी ये चारों थीम लगी हैं, ये आपको अभी हाल फिलहाल में जो उद्घाटन हुए उनकी थीम ही है। तो ये यहाँ जो प्रवासी भारतीय दिवस प्रदर्शनी की थीम पूछी तो ये बी वाला बिल्कुल सही होगा। कौन सही होगा? आज़ादी का अमृत महोत्सव, ध्यान रखिएगा। Contribution of diaspora in Indian, Indian freedom struggle. आप कहेंगे सर इसको हिंदी में भी लिख सकते थे, जी हाँ, लेकिन ध्यान रखिए थीम हमेशा आप इंग्लिश में याद करिए, क्योंकि ट्रांसलेशन हिंदी में होगा तो अर्थ का अनर्थ भी बन सकता है और आप क्वेश्चन गलत कर सकते, तो इंग्लिश वाला कोई चेंज नहीं होगा, इसलिए थीम हम हमेशा इंग्लिश में ही लिखते हैं और आप भी आ, इंग्लिश में याद करिए। तो आज़ादी का अमृत महोत्सव, contribution of diaspora in Indian freedom struggle, ये इस बार की थीम किसकी है? पहली बार जो डिजिटल प्रवासी भारतीय दिवस हुआ उसके। आप कहेंगे सर पहला वाला science and technology for sustainable development with women empowerment, ध्यान दीजिएगा अभी आपका भारत के नागपुर में, कहाँ, महाराष्ट्र के नागपुर में 108वें नंबर का जो आ, साइंस कांग्रेस का आयोजन हुआ उसकी थीम ये पहला ऑप्शन जो दिया गया ये रखी गई थी। अगला diaspora reliable partners for India's progress in Amrit Kaal, ये किसकी थीम है ये आपको पता होगा। अभी जो सत्रहवें नंबर का प्रवासी भारतीय दिवस इंदौर में हो रहा उसकी थीम है। One earth one family one future, ये किसकी थीम है? ये जो जी ट्वेंटी हो रहा उसकी थीम है। तो यहाँ पर बाकी भी थीम हमने आपको क्या कर, क्या किया, याद करवाने की कोशिश की है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा से थीमेटिक प्लेनरी सेशन में शामिल है? यानी आप जो अभी आपने देखा कि 17 नंबर का प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन कहाँ किया गया, तो इंदौर मध्य प्रदेश में किया गया। उसमें पांच थीमेटिक प्लेनरी सेशन को शामिल किया गया है, तो उनमें से पूछा जा सकता है ये भी, तो हमने इसको भी शामिल कर लिया। इनमें से पहली थीम जो है role of diaspora youth in innovation and new technology है क्या, ध्यान दीजिए। अगला role of Indian diaspora in promoting Indian health care ecosystem in Amrit Kaal, Amrit Kaal ये कार्ड लिख दिया, इसको सही कर लीजिए। Amrit Kaal vision at the rate दो हज़ार सैंतालीस है क्या। Leveraging the software of India goodwill, goodwill through craft cuisine and creativity है क्या तीसरी। अगले enabling global mobility for Indian workforce role of Indian diaspora चौथी इसकी थीम है क्या। अगला harnessing the potential of diaspora entrepreneurs towards an inclusive approach to nation building है क्या। तो ये आपकी पांच आपकी थीम हैं आपके सामने, ध्यान दीजिएगा पांचों को इसमें थीमेटिक प्लेनरी सेशन में थीम के रूप में शामिल किया गया है। बात करें पहली वाली, यहाँ यूथ से उठा लीजिए तो यहाँ यूथ को समर्पित है, तो role of diaspora youth in innovation and new technology इसकी अध्यक्षता मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स के द्वारा, यानी खेल और यूथ मामले के जो मंत्रालय है उसके द्वारा की जाएगी। यहाँ पर आपको दिखा हेल्थ केयर दिख रहा होगा तो मनसुख मंडाविया साहब जो हैं उनके द्वारा इसकी अध्यक्षता ministry of health and family welfare के द्वारा की जाएगी। अगला leveraging of software of India's goodwill through craft cuisine and creativity, और ये अध्यक्षता आप बताइएगा किसके द्वारा की जाएगी, ये वाला जिसका enabling global mobility of Indian workforce role of Indian diaspora. अगला harnessing potential of diaspora entrepreneur, ये पांच की पांचों ये बिल्कुल रट लीजिए, तो ये पांच के पांच एक दो तीन चार पांच सभी इसमें थीमेटिक प्लेनरी सेशन में शामिल की गई हैं। तो ये पांचों आप ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है, यानी कुछ कीवर्ड उठा लो, जैसे इसमें यूथ को शामिल, हेल्थ केयर शामिल, खान पान रहन सहन, ये क्राफ्ट हस्तशिल्प क्यूजाइन यानी जो खान पान होता है, क्रिएटिविटी रचनात्मकता को शामिल किया गया। अगला कौन, वर्क फोर्स को शामिल, इंडियन वर्क फोर्स को शामिल किया गया है। अगला इंटरप्रेन्योर्स को शामिल किया गया। तो ये आपकी पांच शब्द आपके निकाला गए आ गए, यानी आपके दिमाग में आ जाएगा, एग्जाम में पूछेगा तो यूथ हेल्थ केयर, तो यूथ का हेल्थ केयर अच्छे अच्छा हो, इस पर खेलना कूदना बहुत जरूरी होता है, तो यानी यूथ हो गया, हेल्थ केयर हो गया, अच्छा खान पान मिलेगा तभी यूथ का हेल्थ अच्छा होगा, तो और फिर वो काम अच्छे से कर पाएगा और फिर उद्यमशीलता का अच्छे से विकास होगा। तो ये आपका कोड बन गया क्या, यूथ यूथ होगा तो यूथ का हेल्थ अच्छा हो तो इसके लिए खाना पीना अच्छा चाहिए, क्राफ्ट, क्यूजाइन, क्रिएटिविटी। अगला हो गया हेल्थ अच्छा होगा तो ये क्या करेगा, वर्क फोर्स अच्छा होगा और वर्क फोर्स काम अच्छे से करेगा और काम अच्छे से करेगा तो एंटरप्रेन्योरशिप, उद्यमशीलता का उसमें अच्छे से विकास होगा। तो सबसे पहले यूथ, यूथ के बाद फिर हेल्थ और हेल्थ के बाद फिर आपका क्यूजाइन यानी क्राफ्ट, क्यूजाइन, क्रिएटिविटी और इसके बाद फिर वर्क फोर्स, वर्क फोर्स के बाद पांचवी थीम आपकी कौन सी है, तो हमने एंटरप्रेन्योरशिप। ये पांच कीवर्ड याद रखोगे आपका एग्जाम में कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। क्लियर? आगे आइए, अगला आइए, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ रहा, 10 JANUARY 2023 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा news light and sound show, sound show, ये एन काट दीजिए, sound show, night news light and sound show जय हिंद, ये पूछा जा सकता जय हिंद का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो ध्यान दीजिए कहां से किया गया, लाल किला, रेड फोर्ट से इसका उद्घाटन किया गया। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब पहला वाला हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अमृत 2.0 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे 1 अक्टूबर 2021 को लॉन्च किया गया। इसकी कुल लागत 2,77,000 करोड़ रुपए आने वाली है और टाइम पीरियड इसका कितना है, 2020-21 से लेकर 2025-26। आपको पता अमृत योजना, अमृत योजना यानी, आ, 1.0 पहले लॉन्च की गई थी, उसके स्थान पर 2.0 को लॉन्च किया गया है। तो 1 अक्टूबर 2000, ये बिल्कुल डेट आप क्या कर, कर लीजिए, याद कर लीजिए, 1 अक्टूबर 2021 को लॉन्च किया गया। 2,77,000 करोड़ इसकी खर्चा लागत आने वाली है। 2020-21 से 2025-26 के बीच ये लॉन्च होने वाली। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, 1 2 3, तीनों इसमें स्टेटमेंट क्या है, सही है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते, अगला आपके सामने क्वेश्चन है क्या, इनोवेशन कैटेगरी के अंतर्गत वर्ल्ड स्मार्ट सिटी का अवार्ड किसके द्वारा जीता गया? इनोवेशन कैटेगरी, नवाचार की कैटेगरी के अंतर्गत जो वर्ल्ड सिटी, हाँ, वर्ल्ड स्मार्ट सिटी का है, एक वैश्विक स्तर पर स्मा-, स्मार्ट सिटी का अवार्ड किसे दिया गया? तो ये भारत को दिया गया। किसको दिया गया? भारत को दिया गया। अब आपका क्वेश्चन होना चाहिए कि सर वर्ल्ड कांग्रेस जो smart city expo world congress का आयोजन कहाँ हुआ था? तो ये बार्सिलोना में। आप नोट कर लीजिएगा, smart city, smart city expo, smart city expo world congress, इसका आयोजन कहाँ हुआ था? बार्सिलोना। 22 वाला कहाँ हुआ था? 22 वाला बार्सिलोना में हुआ। अब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में लिख के कि बार्सिलोना कहाँ स्थित है, किसकी शहर है, कहाँ है, या किसी की राजधानी भी है क्या, एक कमेंट बॉक्स में बताना। तो ये अलग से दो क्वेश्चन, अलग से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता कि smart city expo world congress 2022 का आयोजन कहाँ हुआ, तो उसका आंसर बार्सिलोना होगा। वहीं पर भारत को इनोवेशन कैटेगरी के अंतर्गत स्मार्ट सिटी अवार्ड से नवाजा गया। तो इसका सही आंसर पहला वाला हो जाएगा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पहला वाला हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निपुण का संबंध किससे है?
निपुण का संबंध किससे है? चार ऑप्शन आपके सामने है। Ministry of housing and urban affairs, ministry of education, जल शक्ति मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पहला वाला। सही आंसर क्या हो जाएगा? पहला, निपुण का संबंध महुआ, इसी को प्यार में हम क्या बोलते हैं? Mahua. Ministry of housing and urban affairs के नाम से जाना जाता, यानी आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय के नाम से जाना जाता। तो इसके द्वारा क्या किया गया? निपुण को लॉन्च किया गया। आप कहेंगे सर ये निपुण क्या है? तो निपुण कुछ और नहीं, जो पहले से चल रहा था, जिसे आप जानते हो, यानी डे। आप कहेंगे सर ये डे क्या है? डे नूलम, डे नूलम, दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना और इसके अंदर national urban livelihood mission. Day नूलम के स्थान पर निपुण को लाया गया है। इसके स्थान पे डे नूलम के स्थान पर किसको लाया गया? तो Deendayal Antyodaya Yojana national urban livelihood mission के स्थान पर किसे लाया गया? निपुण। आप कहेंगे सर निपुण की फुल फॉर्म क्या है? तो निपुण की फुल फॉर्म है नेशनल इनिशिएटिव फॉर पी से प्रमोशन ऑफ अप स्किलिंग, यू से क्या हो जाएगा? अप स्किलिंग ऑफ, अप स्किलिंग किसका? तो निर्माण वर्कर्स, जो भी काम कर रहे हैं, निर्माण कार्य में लगे हैं, कोई भी निर्माण कार्य हो सकता है, तो उनकी स्किल को कैसे अप स्किल का मतलब उनके स्किल को इन्हेंस किया जाए, बूस्ट किया जाए, तो स्किल को बूस्ट करने के लिए निपुण को लाया गया है, जो किसके स्थान पे आई है? डे नूलम के स्थान पे आई है, यानी Deendayal Antyodaya Yojana national urban livelihood mission के स्थान पर निपुण को लाया गया है। और निपुण को कब लॉन्च किया गया? तो ये बीस छः दो हज़ार, ये डेट याद रख लीजिएगा, बीस छः दो हज़ार बाईस को लॉन्च किया गया। निपुण को कब लॉन्च किया गया? बीस छः दो हज़ार बाईस को लॉन्च किया गया। निपुण की फुल फॉर्म बता दिए हैं, एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं। National initiative for promotion of, national I से initiative for promotion of up skilling of निर्माण वर्कर्स, तो ये निपुण की फुल फॉर्म है। क्लियर? अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है नेशनल साइंस डे 2023 की थीम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन छपेगा पेपर में। Global science for global wellbeing इसकी थीम है क्या? अगला integrated approach in science and technology for sustainable future, ये थीम है क्या? वुमेन इन साइंस ये थीम है क्या? Future of S T I यानी science technology innovation impact on education skill and work, ये थीम है क्या? तो आइए हम इस पे भी विचार कर लेते हैं। तो आपको पता है कि हर साल राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 1986 में हुई, क्योंकि 28 फरवरी को ही भारत के जो रमन प्रभाव है इसकी खोज 1928 में रमन के द्वारा की गई थी, तो वेंकट रमन के द्वारा, और इसी के लिए उनको 1930 में नोबेल पुरस्कार दिया गया। और फिर 1986 से शुरुआत की गई कि 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे के रूप में मनाया जाएगा। और 2023 की जो थीम अब निर्धारित की गई है ये ग्लोबल ग्लोबल दोनों में ध्यान रखिएगा, global science for global wellbeing यानी वैश्विक अच्छेपन के लिए वैश्विक विज्ञान, global science for global wellbeing. तो हमने क्या कहा, इंग्लिश में ही थीम आप याद रखिए। बाकी अगर हम थीम की बात करते हैं तो इसमें अन्य theme integrated approach in science and technology for sustainable future, ये 2022 की थीम है। तो 2022 की थीम क्या, integrated approach in science and technology for sustainable future, ये 2000 कब की है, 2022 की थीम है। और 2021 की थीम इसमें ये है future of science technology innovation, ये 2021 की थीम है। और science in women in science ये 2020 की थीम है। तो सारी थीम आपके कम से कम 22 और 23 का तो ध्यान रखिए ही, यानी integrated approach in science and technology for sustainable future 2022 की थीम थी। और 23 वाली क्या है, global science for global wellbeing. आप कैसे ध्यान रखोगे, क्योंकि 23 में भारत वैश्विक, भारत का वैश्विक स्तर पर उभार हो रहा है, चाहे वो राजनीति हो, चाहे विज्ञान हो, चाहे वो आर्थिक क्षेत्र हो, कुछ ए टू जेड कुछ भी हो, तो आप वैश्विक ऐसे दिमाग में रखोगे, क्योंकि one earth one family one future आप जी ट्वेंटी की देखोगे उसकी भी थीम रखी गई, तो ऐसे आप कभी एग्जाम में कंफ्यूज नहीं होगे। 23 वाला तुरंत आएगा, तो 23 वाली थीम क्या है, साइंस, नेशनल साइंस डे की, तो आ, कौन, global science for global wellbeing इसकी थीम है। 22 वाली integrated approach in science and technology for sustainable future, ये 22 की थीम थी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। मांडू बंदरगाह असम में है क्या? विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली ये है क्या? विश्व का सबसे बड़ा द्वीप बोर्नियो है क्या? विश्व का सबसे बड़ा बांध थ्री गॉर्जेस डैम ये है क्या? आप कहेंगे सर ये क्वेश्चन आप कहाँ से बना दिए, करंट में कहाँ चर्चा? तो करंट में चर्चा है मांडू बंदरगाह को लेकर के है। मांडू बंदरगाह ये असम में, ध्यान रखिएगा। और विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप ये भी असम में ही है, कहाँ? ब्रह्मपुत्र नदी घाटी में, असम में ही है। और विश्व का पहला नदी जिला भी है, ये ब्रह्मपुत्र नदी घाटी में है। माजुली ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप बोर्नियो नहीं है, ये यहाँ पर ये गलत है, ये ग्रीनलैंड, यही यहाँ पर क्या है, गलत है। तो ये गलत वाला कौन हो जाएगा, ये सी वाला गलत हो जाएगा क्योंकि ग्रीनलैंड है। बाकी विश्व का सबसे बड़ा बांध है थ्री गॉर्जेस डैम जो चाइना में है, ये है, ये सही है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है?
आप कहेंगे ये क्वेश्चन करंट में कैसे आ गया? तो ये करंट में जो चर्चा में आया तो ये कार्बेट नेशनल पार्क को लेके, सॉरी काजीरंगा, जो काजीरंगा नेशनल पार्क को लेकर के चर्चा में आया हुआ है, ठीक। तो ये काजीरंगा नेशनल पार्क 1974 में स्थापित हुआ था क्या, ये आपको बताना है। उसके बाद कार्बेट नेशनल पार्क 1936, आपको पता Jim Corbett national park Asia का पहला नेशनल पार्क था, जो कब स्थापित हुआ 1936 में, और इसे पहले हेली नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था। किस नाम से? हेली नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था। काजीरंगा 1974 में स्थापित हुआ क्या? रानीपुर नेशनल पार्क ये भी चर्चा में था, 1977 में स्थापित है क्या? चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य उन्नीस सौ अट्ठावन, ये है गलत, ये क्या है? गलत है, क्योंकि ये उन्नीस सौ सत्तावन कब स्थापित हुआ था? चंद्रप्रभा चंदौली में स्थित है और यह उत्तर प्रदेश में स्थित है, उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित हुआ था, ये गलत है। बाकी कार्बेट नेशनल पार्क 1936 याद होगा। इसके बाद में काजीरंगा की बात करें तो 1974 में नेशनल पार्क के रूप में स्थापित हुआ था। आगे अन्य इंफॉर्मेशन की बात करें तो काजीरंगा को टाइगर रिजर्व भी घोषित किया गया 2007 में, 2007 में टाइगर रिजर्व, और इसके पहले 1985 में ही यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में भी काजीरंगा को शामिल किया जा चुका है। तो काजीरंगा स्थापित 1974 में हुआ नेशनल पार्क के रूप में, यूनेस्को के विश्व धरोहर में 1985 में शामिल किया गया, टाइगर रिजर्व 2007 में घोषित किया गया। और यह ध्यान दीजिएगा किसके लिए जाना जाता, एक सींग गैंडे के लिए जाना जाता है, वन हॉर्न राइनो के लिए जाना जाता है, एक सींग गैंडों के लिए जाना जाता है। एक सींग गैंडे का पूछे तो पहले इंडेंजर्ड थे, अब उसमें सुधार हुआ और वन सींग गैंडे इस समय वल्नरेबल कैटेगरी में शामिल किए जाते हैं। और काजीरंगा से नदी पूछे कौन सी बहती है, डिप्लू नदी। कौन सी? डिप्लू। कौन सी नदी बहती है? डिप्लू नदी यहाँ से बहती है। तो इस बात का भी आगे आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे क्वेश्चन चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। अभी चर्चा में ज्योतिर्मठ या इसी को जोशी मठ के नाम से जाना जाता है, जो चमोली जिला उत्तराखंड में स्थित है। और यहाँ पर जो बस्तियां घर हैं उनमें वो यानी दरारें, पृथ्वी में दरारें देखी गई, इसीलिए यहाँ से लोगों को यहाँ से हटा करके दूसरे सुरक्षित स्थान पर पहुंचाए जाने की कवायद शुरू हुई है, इसलिए चर्चा में बना। तो ये गढ़वाल, उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में आता है। यहीं पर आप देखते हो औली भी स्थित है। यहीं पर शंकराचार्य के द्वारा चार जो ज्योतिर्मठ स्थापित किए गए थे, सॉरी चार जो मठ स्थापित किए गए थे, उनमें से एक ज्योतिर्मठ या जोशी मठ भी स्थित है।
तो ये सब इसमें है, तो ये इसलिए चर्चा में आ चुका। तो हमने चारों जो मठ स्थापित किए गए भारत के चार कोनों में, तो ये हमने चर्चा में इसको लिया। तो यहाँ पर अगर पूर्वी वाला ये ईस्ट पूछा जाए तो ये कौन सा है? गोवर्धन मठ है। तो ये ईस्ट वाला गोवर्धन है और ये पूरी उड़ीसा में स्थित है, बिल्कुल बात सही है। पश्चिम वाला बात करें तो पश्चिम वाला कौन है? तो पश्चिम वाला कालिका मठ है और कालिका मठ है द्वारका गुजरात में है। तो यहाँ कालका मठ है, तो ये, ये कालिका मठ हो गया, ये हो गया गोवर्धन मठ। तो केजी से याद रखिए, केजी, केजी में बच्चे पढ़ते भी हैं तो केजी से ऐसे ध्यान रखिए। पश्चिम वाला कालका मठ द्वारका गुजरात में है, गोवर्धन मठ उड़ीसा कहाँ है? ये उड़ीसा पुरी में है। उसके बाद यानी ये ज्योतिर ज्योतिर्मठ या जोशी मठ यानी जे इसको बना लीजिए और इसको क्या बना लीजिए, श्रृंगेरी शारदा पीठम यानी इसको यस बना लीजिए। तो ये K G J S, K G J S ऐसे याद कर लीजिए। तो ये उत्तर वाला कौन है? ज्योतिर्मठ जोशी मठ उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित है। अगला श्रृंगेरी शारदा पीठम जो है ये कर्नाटक में है और ये कर्नाटक के, कर्नाटक के चिकमंगलूर में स्थित है। कहाँ? कर्नाटक के, ये एक गलत है, तो यही आपको बताना कौन सही सुमेलित नहीं है। तो डी वाला गलत है क्योंकि ये कहाँ स्थित है? चिकमंगलूर, कर्नाटक के चिकमंगलुरु, चिकमंगलुरु में, कर्नाटक के चिकमंगलुरु में स्थित है। कहाँ स्थित है? कर्नाटक के चिकमंगलुरु में स्थित है। तो ये डी वाला क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। चारों मठ आपको के जी जे एस से याद होने चाहिए, यानी कालिका मठ पूछे तो ये द्वारका गुजरात में है, के जी जी से गोवर्धन मठ पूरी उड़ीसा में है। उसके बाद जे जो ज्योतिर्मठ या जोशी मठ चमोली उत्तराखंड में है और उसके बाद श्रृंगेरी शारदा पीठम ये है चिकमंगलूर कर्नाटक में। क्लियर? अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व में कौन शामिल है, ये आपका बताना है। तो अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व, जब हम बायोस्फीयर रिजर्व की बात करते हैं तो इसके पहले हमने नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व बताए थे और ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी में लगातार पूछे जा रहे हैं, आगे भी पूछे जाते रहेंगे। हमने इसके पहले पहले इस क्वेश्चन का आंसर जान लीजिए। अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व ये कहाँ स्थित है, तो इसकी स्थापना 2001 में हुई थी। आज ये बायोस्फीयर रिजर्व इसकी स्थापना कब हुई थी? 2001 में हुई थी और ये केरल में स्थित है। कहाँ स्थित है? अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व सस्ता कोट्टा भी केरल में है। और ये अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ है? केरल में। स्थापना पूछे 2001 में हुई थी। इसमें सेंडुरनी, ये रा है, सेंडुरनी, इसको रा बना लीजिए, सेंडुरनी वन्यजीव अभ्यारण्य इसी में शामिल है। पेप्पारा ये भी शामिल है, नेयार ये भी शामिल है। तो ये सेंडुरनी, पेप्पारा, नेयार और ये तमिलनाडु का कालाकाड मुंडनथुरई, इसमें हमने जब बायोस्फीयर रिजर्व आपको बताए थे या टाइगर रिजर्व बताए थे उसमें भी कालाकाड मुंडनथुरई वहां पर आपको रिवीजन करवाए थे, ये वही है तमिलनाडु का। तो ये कौन कौन हो गए? सेंडुरनी हो गया, पेप्पारा, सेंडुरनी, अगस्त्यामलाई में आए तो कौन कौन है? सेंडुरनी, पेप्पारा, नेयार, कलाकाट, मुंडन थुरई, ये चार क्या शामिल है? तो याद रखिए चार के चारों शामिल है। तो ये चार के चारों शामिल हैं। अब यहाँ एक चीज़ और पीछे हमने आपको याद करवाया है, यानी नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में कौन कौन शामिल है। नीलगिरी में हमने कहा था कर्नाटक के कम से कम दो याद रखिए। कौन कौन बताए थे कर्नाटक के, याद आपको होगा तो अभी कमेंट बॉक्स में बताइए। आपको बताए थे नागरहोल बांदीपुर, नागरहोल बांदीपुर, नागरहोल बांदीपुर एक कर्नाटक के इसमें शामिल है नीलगिरी में। इसके बाद हमने केरल का बताया था, केरल के कौन बताए थे? तो केरल के हमने कहा था कौन कौन शामिल है, तो केरल के कौन साइलेंट वैली आपको बताए थे, इसी में शामिल है। केरल का साइलेंट वैली हो गया। साइलेंट वैली के बाद बयानाड बताए थे, तो केरल के साइलेंट वैली बयानाड इसी में शामिल होते हैं। तमिलनाडु को आपके बताए थे सत्यमंगलम, तमिलनाडु का पूछा जाए तो इसी में सत्यमंगलम शामिल है। सत्यमंगलम याद रखिएगा, ये टाइगर रिजर्व ही है तो इसमें सत्यमंगलम शामिल है। उसके बाद आपको कौन बताए थे, तो हाँ, मुंडन थुरई बताए थे, आपका मुकुर्थी, मुडुमलाई और मुकुर्थी, मुंडन थुरई नहीं, मुडुमलाई, मुकुर्थी और मुकुंदरा अलग है, मुकुर्थी अलग है। मुकुंदरा हिल से कहाँ है, राजस्थान में है। और लेकिन ध्यान रखिएगा जो मुकुर्थी है, कौन सी मुकुर्थी और मुकुर्थी और मुडुमलाई सत्यमंगलम, ये इसमें शामिल किए जाते हैं, तमिलनाडु के हैं। इस बात का भी आप लोग ध्यान रखिएगा जो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल होते हैं। ठीक, जहां पश्चिमी घाट पूर्वी घाट मिलते हैं वहीं पर केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु तीन राज्यों में नीलगिरी फैला हुआ है, तो ये भी आपके लिए ध्यान रखिएगा। अभी चर्चा में नीलगिरी ताहर रहा है, इसी संबंधित है। ये तमिलनाडु का स्टेट क्या है, नीलगिरी ताहर तमिलनाडु का स्टेट क्या है, स्टेट एनिमल है। इस बात का भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अब हम बात कर लेते हैं राजस्थान के कुछ नेशनल पार्क आपको रिवाइज करवा देते हैं। डेली डेली कुछ कुछ एक्स्ट्रा काम भी हम लोग कर लेते। तो राजस्थान के नेशनल पार्क, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, नेशनल पार्क एक यहाँ बना लीजिए, एक यहाँ बना लीजिए, ठीक, एक यहाँ, एक यहाँ। ये सबसे पहले ये मुकुंदरा, अभी जो बताए ये मुकुंदरा वाला है। फिर राजस्थान में जाते हो, आरएस का एग्जाम जरूर सब लोग देते हो, तो आरएस से यानी आर लिख लीजिए और ये एस लिख लीजिए। बात समझ में आई कि नहीं समझ में आई? ना समझ में आया तो पैसा वापस। हमने कहा आरएस का एग्जाम जो राजस्थान पीसीएस जैसे यूपी पीसीएस होता है वैसे राजस्थान में आरएस एग्जाम होता है। तो आरएस से आप क्या रखोगे, मुकुंदरा। ये आपकी क्रोनोलॉजी भी पूछी जा सकती है, उत्तर से दक्षिण लगाने के लिए भी पूछा जा सकता। तो राजस्थान के नेशनल पार्क हम आपको रिवाइज करवा रहे हैं। सबसे पहले मुकुंदरा कहाँ स्थित है? राजस्थान। मुकुंदरा कहाँ स्थित है? राजस्थान। दूसरा रणथंभौर, ये वाला जो अगली बिंदी बना है रणथंभौर। अगला कौन हो गया? और ये यस से क्या होगा बताओ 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 भाई, यस से क्या हो जाएगा? सरिस्का।
तो ये रणथंभौर, सरिस्का और ये बगल में यस के, ये एस के, के, के से केवलादेव घाना। तो ये, ये वाला जो यहाँ बनाए हैं केवलादेव घाना है। तो कौन कौन ये याद हुए, तो आपका इनका क्रोनोलॉजी या इस, इसी क्रम में है, ध्यान रखिएगा। कौन हमने कहा? मुकुंदरा, यम, फिर आपका आर्यस वाला ध्यान रखिएगा, रणथंभौर, सरिस्का, केवलादेव घाना, और इधर वाला ये डेजर्ट, ये कौन सा है? डेजर्ट। ये वाला कौन सा है? डेजर्ट नहीं, इसको यहाँ पर भी एक है डेजर्ट ही नेशनल पार्क है, डेजर्ट। ये कौन सा? डेजर्ट नेशनल पार्क। शायद ये कुछ हम मिस कर रहे हैं, ये वाला यहाँ पर आप देख लीजिएगा। इधर साइड मरुस्थल में है एक नेशनल पार्क, उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा उसका नाम क्या डेजर्ट नेशनल पार्क है, ये कुछ और है। तो ये आपका हमने आपको ये चार आपको याद करवाए, कौन? मुकुंदरा, रणथंभौर, सरिस्का और केवलादेव घाना। जिनमें से ये दो जो रणथंभौर, सरिस्का और रामगढ़ विषधारी, तीसरा वाला ये, ये तीनों टाइगर रिजर्व भी घोषित किए जा चुके हैं। इस बात का भी आप लोग आगे ध्यान रखिएगा। तो अगला फिर इसी प्रकार हम और भी याद करवाते रहेंगे। नेशनल पार्क में अगर ये आ, आते हैं बिहार, तो बिहार वाला ये, बिहार में कौन? वाल्मीकि। बिहार में कौन हो जाएगा? वाल्मीकि। यूपी में नेशनल पार्क की बात करें तो यूपी वाला आप कैसे भूल सकते हो, क्या नाम है यूपी वाला? यूपी वाला कहाँ है? दुधवा, दुधवा लखीमपुर खीरी, ये कहाँ है? नेशनल पार्क यूपी में है। तो वाल्मीकि बिहार में है, बिहार में दुधवा नेशनल पार्क यूपी में है, और इसी से बिहार से अलग हुआ कौन है? झारखंड। और झारखंड वाला ये पलामू, बेतला या पलामू, बेतला या पलामू, ये पूछा जाए बेतला या पलामू, ये कहाँ है? झारखंड में है। तो आपके आज इतने नेशनल पार्क याद करवाए, कल हम याद करवा देंगे कौन वाले आपको याद करवा देंगे लद्दाख। याद रखिए भारत का सबसे बड़ा जो नेशनल पार्क है ये लद्दाख वाला याद कर लो, इधर वाला ये लद्दाख है, और लद्दाख में कौन है? हेमिस। लद्दाख में कौन स्थित है? हेमिस। भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क यानी हेमिस है, ये लद्दाख में स्थित है। कहाँ स्थित है? लद्दाख में स्थित है। ये है इधर जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर के भी आपको याद हम करवाएंगे, लेकिन आज नहीं कल, क्योंकि आज ही सब मिला देंगे तो एकदम सब अभी सब चौपट कर दोगे। तो अभी आज के याद रखिए, आपको कौन कौन बताए? हेमिस लद्दाख का बताए, हेमिस लद्दाख का बताए, बिहार का वाल्मीकि बताए, यूपी का दुधवा नेशनल पार्क बताए, लखीमपुर खीरी वाला बतालू, आ, बेतला या पलामू झारखंड का बताए, राजस्थान के आपके कितने बताए? चार, मुकुंदरा, फिर रणथंभौर, सरिस्का, केवलादेव घाना, ये चार कहाँ के याद रखिएगा? राजस्थान के नेशनल पार्क याद रखिएगा। फिर हम कल आपको ये जम्मू एंड कश्मीर के बताएंगे, साथ में हिमाचल प्रदेश के हैं उनको भी बताएंगे। हिमाचल प्रदेश हुआ, हरियाणा हुआ, उत्तराखंड, तो इन सबको भी धीरे धीरे हम डेली कुछ ना कुछ डिस्कस करते रहेंगे और इससे आपको नई चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। क्लियर? तो कल हम मिलते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, कोई सुझाव हो तो आप अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। कल फिर अगले वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।